नमस्कार, Hcn News में स्वागत है। मैं हूं नीतीश पाठक। भारत का नंबर वन दुश्मन दाऊद इब्राहिम इस वक्त कहां छिपा बैठा है, अभी इसकी जानकारी किसी के पास नहीं है। मुंबई में खौफनाक बम ब्लास्ट का प्लान बनाकर देश को जख्म देने वाले इस गैंगस्टर की तलाश कई मुल्कों की पुलिस को है। एक वक्त था जब दाऊद इब्राहिम मुंबई पर राज किया करता था। यहां पर कई गंभीर अपराधों में भी संलिप्त रहा। अंडरवर्ल्ड से जुड़े इस सबसे बड़े डॉन को लेकर कई किस्से मशहूर हैं। बॉलीवुड की कुछ अभिनेत्रियां भी इस अंडरवर्ल्ड डॉन के प्यार में पागल हो गई थी। आज इस वीडियो में बात करेंगे कि अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के साथ किन बॉलीवुड अभिनेत्रियों का अफेयर रहा और उसके साथ साथ और कौन ऐसे व्यक्ति थे जो अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के साथ रहते थे और उनका भी अफेयर्स बॉलीवुड अभिनेत्रियों के साथ रहा है। तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है एक्ट्रेस मंदाकिनी यानी कि यास्मीन जोसेफ का। साल उन्नीस सौ पिचासी में एक्ट्रेस ने राम तेरी गंगा मैली में काम किया था। फिल्म जब बड़े पर्दे पर रिलीज हुई तो एक्ट्रेस की खूबसूरती ने सबका दिल जीत लिया। कुछ समय बाद वह फिल्मों के साथ साथ अपने अफेयर्स को लेकर भी सुर्खियों में आने लगी। मंदाकिनी का नाम भी इस वक्त अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के साथ जुड़ा था। वहीं इस दौरान दोनों की एक तस्वीर भी सामने आई, जिसको देखकर दोनों के रिश्ते पर मुहर लगा दी गई। दोनों ही एक मैच देखने के लिए स्टेडियम पहुंचे थे। वहीं मंदाकिनी का एक इंटरव्यू में दाऊद संग अपने रिश्ते को पूरी तरह गलत बताया गया। मंदाकिनी के अलावा नब्बे के दशक में पाकिस्तानी अभिनेत्री अनीता अयूब के साथ भी दाऊद की नज़दीकियां बताई जाती है। दाऊद और अनीता के प्यार के बारे में तब पता चलता है जब प्रोड्यूसर जावेद सिद्दीकी की हत्या हुई थी। इस हत्या के पीछे वजह यह बताई जाती है कि जावेद ने अनीता को फिल्म में साइन करने से मना कर दिया था। कहते हैं कि दाऊद अनीता को लेकर बहुत पॉजिटिव था। अनीता और दाऊद के बीच लंबा प्रेम प्रसंग चला, लेकिन यह रिश्ता शादी तक नहीं पहुंच पाया। एक्ट्रेस मोनिका बेदी का नाम एक समय बॉलीवुड के सबसे सफल अभिनेत्रियों में से एक था, लेकिन इनका संबंध अंडरवर्ल्ड डॉन अबू सलेम के साथ जुड़ जाने के बाद यह काफी चर्चे में रहने लगी। मोनिका में काफी कम समय में फिल्म इंडस्ट्री में अपना एक खास मुकाम हासिल किया। दर्शक इस एक्ट्रेस के दीवाने हो पाते इससे पहले ही कि उनका रिलेशनशिप का राज उस समय उजागर हो गया जब 18 सितंबर 2002 को फर्जी पासपोर्ट के मामले में मोनिका को गिरफ्तार किया गया था। यहीं से उनके अबू सलेम के साथ रिश्ते की बात सामने आई। हालांकि दोनों के प्यार का अंत हो गया। अब वह लाइमलाइट से दूर होकर गुमनामी की जिंदगी व्यतीत कर रही है। कुलकर्णी का नाम भी बॉलीवुड के सबसे बोल्ड अभिनेत्रियों के बीच गिना जाता है। उनके साथ काम करने के लिए बड़े-बड़े एक्टर भी लाइन में खड़े रहते हैं, लेकिन तेजी से बढ़ती सफलता के बीच यह एक्ट्रेस ऐसा काम कर गई कि एक गलती ने उसे अर्श से फर्श तक पहुंचा दिया। इस एक्ट्रेस का नाम अंडरवर्ल्ड के ड्रग्स माफिया विक्की गोस्वामी से जुड़ने लगा था। दोनों के बीच नजदीकियां ऐसे बढ़ी कि दोनों ने शादी भी की, लेकिन साल 2016 में ममता कुलकर्णी को केन्या एयरपोर्ट पर पति विक्की स्वामी के साथ ड्रग्स तस्करी के मामले में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। हालांकि बाद में ममता को पूछताछ के बाद छोड़ दिया गया। अब यह एक्ट्रेस साध्वी बन अध्यात्म के साथ जुड़ चुकी है। उन्होंने एक किताब भी लिखी है जिसका नाम है ऑटोबायोग्राफी ऑफ एन योगिनी। एक समय ऐसा था जब दाऊद इब्राहिम के पहले अंडरवर्ल्ड में हाजी मस्तान का नाम बोला करता था। उसके एक इशारे पर फिल्म प्रोडक्शन चला करता था। हाजी मस्तान ने एक्ट्रेस सोना अपने प्रोडक्शन की एक फिल्म में देखा था और उसी वक्त उसने इस एक्ट्रेस को अपनी जिंदगी में लाने का फैसला किया। शादी का प्रस्ताव लेकर खुद हाजी मस्तान सोना की मां के पास पहुंचा। सोना ने हाजी मस्तान के शादी के प्रपोजल को स्वीकार कर लिया और दोनों की शादी हुई, लेकिन डॉन की मौत के बाद सोना को बदहाली से गुजरना पड़ा। तो इसी तरह बहुत सारे अभिनेत्री हैं जो अंडरवर्ल्ड के साथ अफेयर्स में रही, तो कुछ का हालात आज बहुत खराब है, तो कुछ की जिंदगियां अच्छी भी हैं। इस पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश दुनिया के तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहें HCN News. शुक्रिया।